हेलो दोस्तों, आप सबको मेरी तरफ से न्यू ईयर की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और इस न्यू ईयर मैं आपके लिए लेके आ रहा हूं बहुत सारी न्यू न्यू चीजें भी। तो एक चीज जो मुझे आपके साथ कब से शेयर करनी थी, क्योंकि 10-12 मिनट के वीडियोस में मैं सारी चीजें शेयर नहीं कर पाता, तो बुक ही एक ऐसा तरीका था जिससे डिटेल्ड में मुझे जो कुछ आपको investing, stock market और स्टॉक पिकिंग के बारे में सिखाना था वो मैं सिखा सकूं। तो अब लंबे इंतजार के बाद आ गई है मेरी पहली किताब इन्वेस्टोनॉमी, जिसमें मैंने कोशिश की है कि मैं सिंपल से सिंपल इंग्लिश में आपको Stock Market Beginners और एडवांस्ड दोनों लेवल्स के हिसाब से सिखा सकूं, आपको इंडियन एग्जाम्पल्स, इंडियन कंटेक्स्ट और India में क्या कंसेप्ट्स वर्क करते हैं वो बता सकूं। तो अब इन्वेस्टोनॉमी अवेलेबल है फ्लिपकार्ट और अमेजॉन में, और मुझे आपके रिव्यूज और फीडबैक का बेसब्री से इंतजार रहेगा। नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे पांच ऐसी चीजें जो आप जब भी कोई share खरीद रहे हैं तो ये पांच चीजें आपको जरूर देखना है और खुद से पूछना है। साथ ही इस वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा एक बोनस टिप भी जो हर share लेने से पहले आपको ध्यान रखना है। और ये सारी चीजें जो मैं आज बताने वाला हूं ये बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है और आपके लिए बहुत इजी टू फॉलो भी होने वाली है। तो चलिए जानते हैं क्या है वो पांच ऐसी चीजें जो किसी भी share लेने से पहले आपको जरूर जांच लेना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pranjal kamra। शुरू करते हैं फिनोलॉजी। हर तरफ बहुत नॉइज है, जहां देखो स्टॉक रिकमेंडेशंस, एक्सपर्ट्स कोई ना कोई स्टॉक बता रहे हैं। ऐसे में अक्सर हम जरूरत से ज्यादा स्टॉक्स ले लेते हैं। हर बार स्टॉक कोई भी खरीदने से पहले आपको खुद से एक सवाल पूछना है, और वो ये कि मेरे पास पैसे बहुत लिमिटेड हैं, चाहे दस हजार रुपए हो, लाख रुपए हो या दस लाख रुपए हो, सबके पास पैसे बहुत लिमिटेड हैं। तो अगर मैं एक्स वाई जेड कंपनी के share खरीद रहा हूं बीस हजार रुपए के, तो खुद से पूछिए कि क्या वो बीस हजार रुपए के लिए ये share खरीदना उस पैसे का बेस्ट यूज है? क्या इस बीस हजार रुपए से मैं एक्स वाई जेड कंपनी के share खरीदने के अलावा उससे बेहतर कोई और काम नहीं कर सकता? क्योंकि जब आप अपनी मेहनत की कमाई के पैसे किसी कंपनी में लगा रहे हैं तो आप पार्टीज, कपड़े, गैजेट्स, ना जाने क्या-क्या सैक्रिफाइस कर रहे हैं कि आपका पैसा ग्रो करे। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप हर बार खुद से पूछें कि क्या ये इन्वेस्टमेंट मेरे पैसे का बेस्ट यूज है, क्योंकि मार्केट में भी साढ़े तीन हजार कंपनियां अवेलेबल हैं। तो पूछिए खुद से, क्या साढ़े तीन हजार कंपनियों में आपके बीस हजार रुपए के लिए यही कंपनी बेस्ट है जिसमें आप पैसा लगाना जा रहे हैं? ये सिंपल सा सवाल जब आप पूछेंगे खुद से, तो अगर आप महीने में दस स्टॉक्स खरीदते होंगे तो एक चीज तो कंफर्म है कि वो दस के बदले आप केवल एक खरीदेंगे, और वो एक आप बहुत सोच समझ के खरीदेंगे और वो आपको बेहतर रिजल्ट देगा। ये सिंपल सा क्वेश्चन हर बार स्टॉक्स खरीदने से पहले खुद से पूछिएगा। और इसी से जुड़ा हुआ है सेकंड सवाल जो आपको खुद से पूछना है, कई बार ऐसा होता है कि हमने पांच हजार रुपए का ये कंपनी खरीद ली, पांच हजार रुपए की कोई दूसरी, दस हजार रुपए की कोई दूसरी, ऐसा बड़ा सा बास्केट बन जाता है। एक सिंपल नियम यह है कि इमेजिन करिए कि आपके पास कुछ लाख नहीं, पांच दस हजार करोड़ रुपए हैं, और फिर खुद से पूछिए कि अगर आपके पास दस हजार करोड़ रुपए होते तो क्या आप जिस कंपनी का कुछ हजार रुपए का शेयर्स खरीद रहे हो, क्या आप उस कंपनी को पूरा खरीद के उस कंपनी को खुद चलाना चाहते? क्या वो बिजनेस इतना अच्छा है जिसमें आप इन्वेस्ट कर रहे हैं कि अगर आपके पास बहुत सारे पैसे होते तो आप उस बिजनेस को टेक ओवर करके आप ही मैनेज करते? इतना एक्साइटिंग क्या वो बिजनेस आपको लगता है? और क्या आपको ऐसा लगता है कि उस बिजनेस को आप इतना समझते हैं कि उस बिजनेस को आप पूरा खरीद के खुद मैनेज भी कर लेते? अगर आपको लगता है कि ये ऐसा बिजनेस है जिसे मैं खुद या तो खरीदता ही नहीं क्योंकि मुझे पसंद नहीं, और खरीद लेता तो चला नहीं पाता क्योंकि या तो मुझे समझ नहीं है इस बिजनेस की या ये बिजनेस बहुत मुश्किल है, तो मतलब वो बिजनेस आपके सर्कल ऑफ कॉम्पिटेंस से बाहर है और आपको वो share नहीं लेना चाहिए। वॉरेन बफे एक सिंपल सी चीज कहते हैं, don't buy a part of it if you wouldn't own the whole of it. तीसरी चीज आती है कि is it managed by a person you can trust. क्या उस कंपनी को, वो कंपनी का बिजनेस मॉडल शायद दुनिया का सबसे अच्छा हो सकता है, वो कंपनी बहुत प्रॉफिटेबल भी हो सकती है, लेकिन क्या उसको चलाने वाले लोग अच्छे हैं, क्या वो लोग ईमानदार हैं? ज्यादातर इन्वेस्टर्स जब शेयर बाजार में डूबते हैं लॉन्ग टर्म investing करके, तो वो एक कारण से डूबते हैं, और वो ये कि वो ऐसी कंपनीज ले लेते हैं जिसमें कर्जा बहुत ज्यादा है और उसके प्रमोटर्स कंपनी से पैसे घुमा के पर्सनल यूज के लिए ट्रांसफर कर देते हैं और बैंक को पैसा नहीं लौटाते। तो एक सिंपल चीज मान लीजिए कि जो आदमी, जो मैनेजमेंट बैंक को उसका पैसा नहीं लौटा रहा, वो आपको भी आपका पैसा लौटाएगा नहीं। तो जो भी कंपनी ऐसी है जिसने बैंक पेमेंट्स में डिफॉल्ट किया है या जिसकी मार्केट में रेप्यूटेशन अच्छी नहीं है कि ये पैसे नहीं लौटाता, वैसी कंपनी को आपको हाथ लगाना ही नहीं है। जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ धोखा कर सकता है, बैंक्स के साथ धोखा कर सकता है, वो आपके साथ, शेयर होल्डर के साथ धोखा जरूर करेगा। लेकिन अब आप कैसे पता करेंगे कि मैनेजमेंट अच्छा है कि नहीं, ट्रस्ट करने के लायक है कि नहीं? बहुत दो तीन सिंपल तरीके हैं। पहला तरीका, एनुअल रिपोर्ट खोलिए और ये देखिए कि अगर पिछले साल के मुकाबले इस साल कंपनी का प्रॉफिट कम हुआ है तो जो मैनेजर है उसने अपनी सैलरी उतनी ही रखी या अपनी सैलरी को भी उस अनुपात में कम किया। अगर कंपनी के मुनाफे के हिसाब से सैलरी भी ऊपर नीचे होती है तो ये एक अच्छा साइन है, लेकिन कंपनी लॉस में है और मैनेजमेंट अपनी सैलरी बढ़ाए जा रहा है तो ये एक लालची और सेल्फिश मैनेजमेंट का साइन है। ऐसे मैनेजमेंट से दूर रहिए। इसके अलावा अगर मैनेजमेंट हर हफ्ते टीवी में आ आके अपनी कंपनी की तारीफ किए जाता है और अपने फ्यूचर प्लान्स की तारीफ किए जाता है कि अगले साल हमारी इनकम दुगनी हो जाएगी, पांच साल बाद हम दुनिया में नंबर वन हो जाएंगे, ऐसा रिपीटेडली अलग-अलग न्यूज़ चैनल्स में आके अगर वो कर रहा है, अगर आपको बार-बार एक ही कंपनी का ओनर अलग-अलग टीवी चैनल्स में दिखे तो समझ जाइए कि हो सकता है ये share price बढ़ाने की और शेयर होल्डर्स को सुनहरे सपने दिखाने की कोशिश हो सकती है। ऐसे मैनेजमेंट से दूर रहिए। अगर आप न्यूज़ में ये पढ़ रहे हैं कि वहाँ इनकम टैक्स रेड हो रही है उस कंपनी में, सेबी की, एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट की रेड हो रही है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की कोई उस कंपनी के साथ प्रॉब्लम चल रहा है, ऐसी कंपनी से दूर रहिए। चौथी चीज, आपको ये देखना है कि जो कंपनी आप सिलेक्ट कर रहे हैं उस कंपनी के प्रोडक्ट्स या सर्विस आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि नहीं कि आज से 10 साल बाद भी उस कंपनी के प्रोडक्ट्स यूजफुल होंगे। बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो आज तो बहुत अच्छा कर रही हैं लेकिन वो फ्यूचर के लिए रेडी नहीं है। जैसे हो सकता है कि आज कोई ऐसा रेस्टोरेंट हो जो काफ़ी चल रहा है लेकिन उनका जोमैटो और स्विगी के साथ टाई अप नहीं है, वो ऑनलाइन फूड डिलीवरी करते ही नहीं। तो हमको ये अंदाज़ा लग जाता है कि आज से 2-4 साल बाद जब लोगों को बिल्कुल ऑनलाइन फूड ऑर्डर करने की ही आदत लग जाएगी तो ऐसा रेस्टोरेंट जो जोमैटो स्विगी के साथ है ही नहीं, उसकी ग्रोथ में प्रॉब्लम आ सकती है। ये एक सिंपल सा एग्जाम्पल है। तो जो भी कंपनी आप सिलेक्ट कर रहे हैं उसके बारे में ज़रा ऐसा सोचिए कि ये जो भी प्रोडक्ट बनाती है वो आज से 10 साल बाद भी लोग यूज़ करेंगे कि नहीं। ऐसा तो नहीं है कि 10 साल बाद इसके प्रोडक्ट्स का यूज़ ही खत्म हो जाएगा। जैसे ऑटोमोबाइल सेक्टर में कोई ऐसी ऑटो एंसिलरी कंपनी हो सकती है जो डीजल इंजन के लिए पार्ट्स बनाती है। अब ये हम सबको पता है कि आज से 10 साल बाद डीजल इंजन हार्डली ऑटोमोबाइल्स में लगेंगे। तो वो कंपनी जो आज डीजल इंजन में लगने वाले पार्ट्स बनाती है, भले ही वो आज अच्छा प्रॉफिट कमा रही हो, आज सब कुछ अच्छा लग रहा हो, लेकिन 10 साल बाद के भविष्य के लिए, इनफैक्ट 2 साल 3 साल बाद के भविष्य के लिए उस कंपनी के मुझे बहुत चिंता होगी और ऐसी कंपनी में मैं इन्वेस्ट नहीं करूंगा। तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जिस कंपनी में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं वो उसके प्रोडक्ट्स या सर्विसेज फ्यूचरिस्टिक होनी चाहिए। और अब पांचवा स्टेप, आपने अभी तक की सारी चीजें जैसा मैंने बताया वो कर ली, आपने देख लिया कि कंपनी के प्रोडक्ट्स फ्यूचरिस्टिक हैं, आपने देख लिया कि मैनेजमेंट अच्छा है, आपने ये भी फिगर आउट कर लिया कि सारे बिजनेस आइडियाज में से आपको ये ऐसा बिजनेस है जो आपके पैसे का बेस्ट यूज लगता है। अब आती है पांचवी चीज, बहुत जरूरी है। क्या जो ये चार चीजें आपने देखी ये मार्केट को भी पता है उस कंपनी के बारे में, और मार्केट ऑलरेडी उस कंपनी को इतना अच्छा मानता है कि मार्केट ने उसको बहुत ज्यादा ओवर वैल्यूएशन दिया हुआ है। अगर ऐसा है तो इस कंपनी से आप ज्यादा पैसा नहीं कमाएंगे। एक सवाल जो ये सारी रिसर्च के बाद आपको खुद से पूछना है वो ये कि मार्केट इस कंपनी को पसंद करता है या नहीं। यूजुअली पैसा तब बनेगा अगर मार्केट उस कंपनी को पसंद नहीं करता। लेकिन यहां पे एक कॉम्प्लिकेशन और है कि 90% percent of the time market is right, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे एक्सपर्ट्स मिलकर रिसर्च कर रहे हैं, तो यूजुअली मार्केट is right. तो 90% परसेंट ऑफ द टाइम अगर आपने कोई ऐसी कंपनी चुनी है जिसे मार्केट पसंद नहीं करता, तो सही में लेजिटिमेट रीजंस होंगे कि मार्केट उसे पसंद नहीं करता। तो अब आपको ऐसी कंपनी ढूंढनी है जिसे ना सिर्फ मार्केट पसंद ना करता हो, बल्कि आपको यह भी यकीन हो कि मार्केट गलत है। आपको कुछ ऐसा पता है, आपने कुछ ऐसा देखा है उस कंपनी में जो बाकी ने नहीं देखा, जो मार्केट को नहीं पता। तो आपको वो 10% ऐसी अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी है जहां मार्केट को कोई कंपनी ना पसंद हो और मार्केट गलत हो, मार्केट उस कंपनी के पोटेंशियल को ना समझ पा रहा हो।
अब ये कह देना तो बहुत आसान है, लेकिन आप ऐसा कर कैसे पाएंगे और ऐसी कंपनीज आपको कैसे मिलेंगी? दो सिंपल तरीके हैं। पहला तरीका कि आप ऐसी कंपनियां उन सेक्टर्स या उस इंडस्ट्री में देखिए जिस इंडस्ट्री में आपने काम किया है या आपको एक्सपीरियंस है। जैसे अगर आप बैंक में काम करते हैं तो बैंक्स के बारे में आपको इतना कुछ पता है, बैंक सेल्स कैसे करते हैं, ऑपरेशंस कैसे करते हैं, किस बैंक में क्या प्रॉब्लम है, ये सब आपको अपने ऑफिस डिस्कशन के कारण पता है, जो कि जनरल मार्केट को नहीं पता। तो हो सकता है कोई ऐसा बैंक हो सकता है जो मार्केट को लगता है कि अच्छा नहीं है, आपको लगता है कि अच्छा है। अगर आप किसी ऑटोमोबाइल सेक्टर में काम करते हैं तो बहुत सारी ऐसी ऑटोमोबाइल कंपनियां हैं जो आजकल अच्छा नहीं कर रही, जिनमें लॉस चल रहा है। तो मार्केट को लगता है कि इनकी सेल्स नीचे जा रही है, लेकिन क्योंकि आप उस कंपनी में काम करते हैं तो हो सकता है आपको पता हो कि ये कंपनी इस साल चार छः नई गाड़ियां लॉन्च करने वाली है और उनमें से एक भी चल गई तो पूरा ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा। तो आपके पास आपके पास कोई ऐसी नॉलेज है अपनी एक्सपीरियंस के कारण जिसको आप यूज करके मार्केट को गलत साबित कर सकते हैं। ये एक बहुत सिंपल तरीका है मार्केट को आउट परफॉर्म करने का। सेकंड, आप ये देख रहे हैं कि मार्केट में टेम्पररी पैनिक है उस सेक्टर में या एक्सटर्नल हालातों के कारण। जैसे आज ही देख लीजिए, वो यूएस ईरान के प्रॉब्लम्स के कारण हमारा निफ्टी 500 पॉइंट्स डाउन है। तो मार्केट में ऐसे पैनिक सिचुएशंस का आप यूज कर सकते हैं किसी एक सेक्टर में। जैसे पिछले दो तीन सालों में मिड कैप्स और स्मॉल कैप्स इंडेक्स 20-30 परसेंट तक गिर गया है। तो भारत की क्या सारी मिड कैप और स्मॉल कैप कंपनियां 20-30 परसेंट खराब हो गई हैं? नहीं, ये ऑब्वियस है कि this is a short term trend. ये मार्केट में मिड कैप और स्मॉल कैप्स को लेके पैनिक है जो हमेशा रहने नहीं वाला। तो मिड कैप्स और स्मॉल कैप्स में अभी अपॉर्चुनिटीज ढूंढना काफी आसान है। तो आपको ऐसे पॉकेट्स तलाशने हैं जहां मार्केट ओवर पैनिक कर रहा है या ओवर रिएक्ट कर रहा है, या फिर आपको ऐसी इंडस्ट्री देखनी है जिसमें आपके पास एडिशनल इंफॉर्मेशन है। ये दो तरीकों से आप ऐसे स्टॉक्स पिक कर पाएंगे जो कंपनियां बहुत अच्छी हैं लेकिन मार्केट को नहीं पता कि वो अच्छी हैं। इन बातों का ध्यान हमेशा रखिए। तो इससे पहले कि मैं उस बोनस टिप की तरफ जाऊं, अगर आपको आज की ये सारी टिप्स पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जितने भी आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली में लोग स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं या करना चाहते हैं उनके साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए ताकि ऐसे सिमिलर वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अब बारी है बोनस टिप की। आपने ये सब कुछ कर दिया, आपने एक ऐसी कंपनी ढूंढ ली जिसे ढूंढना बहुत मुश्किल है, जिसके बारे में मार्केट गलत था, आप सही थे, लेकिन आपको खुद पर कॉन्फिडेंस ही नहीं था। आपके पास थे 10 लाख रुपए, आपने लगाए 2000 रुपए और वो शेयर 5 गुना बढ़ भी गया, तो आपके 2000 रुपए 10,000 हो गए, लेकिन आपके 10 लाख के कॉर्पस पे हार्डली कुछ फर्क पड़ा। तो जब आप ये पांचों स्टेप्स वाली मेहनत कर लेते हैं, जब आप उस एक पोटेंशियल मल्टी बैगर को ढूंढ लेते हैं, तो खुद पे ये भरोसा भी रखिए कि कम से कम अपनी पोर्टफोलियो का 5% उस स्टॉक में लगाइए, ताकि अगर वो स्टॉक सच में मल्टी बैगर हो तो आपका पाँच परसेंट बढ़ के बीस, पच्चीस, तीस परसेंट हो सके और आपके ओवरऑल वेल्थ में कुछ फ़ायदा मिले। मैं बहुत से ऐसे लोगों को देखता हूं कि जिनके पास 20 लाख रुपए हैं, वो 15 लाख रुपए प्रॉपर्टी में लगा देंगे, 3 लाख रुपए गोल्ड में लगा देंगे, 1 लाख रुपए इंश्योरेंस और एफडी में लगा देंगे, पचास हज़ार म्यूचुअल फंड्स में लगा देंगे, लेकिन स्टॉक्स वो चुनेंगे भी अच्छे, लेकिन स्टॉक्स में लगाएंगे पचास हज़ार। तो उनके पास टोटल पैसा था 15 लाख, स्टॉक्स में लगाए पचास हज़ार। अब अगर वो साल दो साल में बढ़ के लाख डेढ़ लाख हो भी गया तो उनके 15 लाख के कॉर्पस पे कोई फर्क नहीं पड़ा। अगर आपको किसी कंपनी पे भरोसा है, किसी पोर्टफोलियो पे भरोसा है, तो उसमें इतना पैसा लगाइए भी कि आपकी पोर्टफोलियो पे इंपैक्ट पड़े, आपकी वेल्थ क्रिएशन हो सके। ये बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों को अच्छी स्टॉक पिकिंग आती है, लेकिन उनके पास वो कन्विक्शन नहीं है कि वो अपने स्टॉक पिकिंग स्किल्स पे पैसा लगा सकें। और अगर आप खुद Stock Market को इन डेप्थ सीखना चाहते हैं, अगर आप एक सक्सेसफुल वैल्यू इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Academy of Value Investing को, जहां मैं आपको सिखाऊंगा हिंदी और इंग्लिश में एक साल तक लगातार अच्छे स्टॉक्स पिक करना, वीडियोस, क्विजेज, प्रैक्टिकल लेसन्स और एग्जाम्पल्स के जरिए। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप मुझे मिल सकते हैं इन सारी सोशल मीडिया वेबसाइट्स पे भी। मैं लाता रहूंगा ऐसी और बहुत सारे वीडियोस। तब तक के लिए this is Pranjal Kamra signing off. Bye bye.